हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका Agri Mantra यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त संजय विश्वकर्मा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Agriculture Jobs के बारे में, जो कि R P C A U Pusa Bihar में आई हुई है। जानेंगे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी क्या है, उसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, एज लिमिट क्या रहने वाली है, सैलरी क्या रहने वाली है और लास्ट डेट क्या है आवेदन करने की। आपको केवल इस वीडियो के साथ आखिर तक बने रहना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये doctor Rajendra Prasad central agricultural university जो कि पूसा समस्तीपुर Bihar में है। यहाँ पर अलग-अलग यानी वेरियस टेक्निकल पोजीशन यहाँ पर जो है रिक्रूटमेंट आया हुआ है। बात करें ओपनिंग डेट की तो 24 मई 2022 से जो है ऑनलाइन लिंक एक्टिवेट हो गई है आपको आवेदन करने के लिए। और लास्ट डेट जो रहेगी submission of online application form, तो ये 14 जून 2022 तक जो है आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हो। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के जो है पाँच सौ रुपये यहाँ पर रखा गया है आवेदन शुल्क। इसके अलावा एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और वुमेंस के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रखी गई है। बाकी आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं और सारी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं W W W dot R P C A U dot A C dot in, इस पर आप विजिट करके और सारी इन्फॉर्मेशन आप प्राप्त कर सकते हैं। 24 मई से लिंक एक्टिवेट है जो कि 14 जून 2022 तक रहेगी। बाकी आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके ही आवेदन करना है। 14 जून से पहले पहले आपको आवेदन करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा अगर हम जनरल इंस्ट्रक्शन की बात करें तो इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जो है विजिट कर सकते हैं। बिफोर फिलिंग एप्लीकेशन फॉर्म आपको ये सब जनरल इंस्ट्रक्शन को देख लेना है, आप एसेंशियल और क्वालिफिकेशन आपका है या नहीं है। एप्लीकेशन को हार्ड कॉपी आपको सेंड नहीं करना है, ये आपको जो है याद रखना है। बाकी ये जो आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन है ये आपको बहुत अच्छे तरीके से आपको जो है अपलोड करना है और इसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या आपको उत्पन्न नहीं करना है, कोई भी करेक्शन का आगे समय मौका नहीं देना है। एप्लीकेशन पाँच सौ रुपये बात हो गई है इस पर। इसके अलावा और सारी इन्फॉर्मेशन के लिए आप जो है टेक्निकल प्रॉब्लम अगर आ रही है तो आप इनको मेल भी कर सकते हैं recruitment at the rate R P C U dot A C dot in dot A C dot in, इस पर आप विजिट कर सकते हैं या इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आप विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन फॉर्म यानी ऑनलाइन माध्यम से ही आप फॉर्म को आवेदन कर सकते हो। इसके अलावा कोई दूसरा मोड जो है आप नहीं कर सकते। इसके अलावा separate application form along with application fee should be filled for each post applied, मतलब एक से ज़्यादा अगर पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हो तो फिर आपको सारा कुछ जो प्रोसेस है आपको अलग-अलग करना होगा, फीस भी जो है आपकी अलग-अलग लगेगी। इसके अलावा अब हम बात करें total number of position post के बारे में बात करें तो देख सकते हैं सीरियल नंबर 1 टू 7 यहाँ पर टोटल अनरिजर्व के जो है 26 पोस्ट हैं, ओबीसी की 19 हैं, एससी कैटेगरी की 11, एसटी की 1, ईडब्ल्यूएस की 11, तो टोटल 68 वैकेंसीज जो है यहाँ पर आई हुई है। अलग-अलग यहाँ पर इसका डिस्ट्रीब्यूशन है, देख सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे टी वन की, जिसको फील्ड असिस्टेंट के नाम से जान रहे हैं। टोटल इसकी 30 पोस्ट हैं यानी कि 30 हैं, जिसमें से 10 अनरिजर्व की हैं यानी कि यूआर की है, ओबीसी की आठ, एससी की पाँच, एसटी की एक और ईडब्ल्यूएस की छः। इसके अलावा कैटेगरी सेकंड की बात करें जिसमें एग्रीकल्चर आ रहा है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन आ रहा है, fisheries, home science, horticulture and veterinary. तो यहाँ पर इसको टी थ्री यानी कि Technical Assistant के नाम से पोस्ट को बताया गया है। तो यहाँ पर बात करेंगे तो एग्रीकल्चर की टोटल छः पद हैं, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के चार हैं, फिशरीज़ के भी चार हैं, जूलॉजी बॉटनी इन्वायरमेंटल साइंस के भी चार हैं, होम साइंस के तीन, हॉर्टिकल्चर के चार और वेटरनरी साइंस के दो। बाकी यहाँ पर ये डिस्ट्रीब्यूशन है, आप इसको देख सकते हैं या फिर आप इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। इंजीनियरिंग सुपरवाइज़र की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर सबके एक एक पद आए हुए हैं। बाकी आर्टिस्ट, आर्टिस्ट कम फोटोग्राफर के दो, नर्स के तीन, पैथोलॉजी टेक्नीशियन का एक पद है और एक्सरे टेक्नीशियन टेक्नीशियन का एक। तो कुल मिला के यहाँ पर सिक्सटी एट पद जो है आए हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। काफ़ी अच्छी संख्या में यहाँ पर वैकेंसी आप मान सकते हैं, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है अगर आप एग्रीकल्चर में जॉब को तलाश कर रहे हैं। बाकी इसके अलावा अगर हम बात करें डिटेल टेक्निकल पोजीशन पोजीशन जो है, पद जो है, अगर फील्ड असिस्टेंट की बात करेंगे तो मैक्सिमम जो एज लिमिट यानी कि अधिकतम आयु सीमा तीस वर्ष रखी गई है। फील्ड असिस्टेंट का पद है यहाँ पर। पे स्केल जो है लेवल थ्री का है, pay matrix as per seventh CPC, matriculation from recognise board plus one year experience in relevant field in government या public sector units, ITI in the relevant trade. Field assistant के लिए जो है मेट्रिकुलेशन यहाँ पर मांगा गया है, ठीक है, मैट्रिक पास यहाँ पर मांगा गया है और एक साल का एक्सपीरियंस भी यहाँ पर मांगा गया है। मैक्सिमम एज लिमिट तीस वर्ष तीस वर्ष है। इसके अलावा कैटेगरी सेकंड की बात करें तो टी थ्री जो पोस्ट है, जैसे एग्रीकल्चर का एक उसमें पद है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का, जूलॉजी का, fisheries, home science, horticulture, veterinary science, तो यहाँ पर level five in pay matrix seven C P यानी लेवल फाइव की ये जॉब है। तीस साल अधिकतम आयु सीमा रखी गई है। Bachelor degree in relevant subject, relevant subject मतलब अगर एग्रीकल्चर का पद है तो बैचलर डिग्री इन एग्रीकल्चर होना चाहिए, हॉर्टिकल्चर का है तो bachelor degree in agriculture and horticulture, fisheries, तो ये यहाँ पर बैचलर डिग्री यानी कि ग्रेजुएशन मांगा गया है एग्रीकल्चर और उससे जुड़ा हुआ सब्जेक्ट से। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर है। इसके अलावा इंजीनियरिंग के लिए bachelor degree in relevant subject यहाँ पर मांगा गया है, यहाँ पर डिप्लोमा या डिग्री मांगी गई है। और नर्स के लिए बीएससी नर्सिंग मांगा गया है। पैथोलॉजी टेक्नीशियन की अगर बात करें तो graduate in science having obtained diploma या certificate pathological technician from recognise institute. तो यहाँ पर मेनली इस वीडियो में हम एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ ही सारा डिटेल जान रहे हैं। इसके अलावा आगे अगर हम बात करेंगे फील्ड असिस्टेंट की यानी टी वन पोस्ट की, तो यहाँ पर academic score with written examination pattern की अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर यहाँ पर आप जो एकेडमिक स्कोर की बात करेंगे तो टोटल फिफ्टी मार्क्स यहाँ पर आपको मिलने वाला है। इसके अलावा रिटन एग्जाम की बात करेंगे तो अरिथमेटिक या फिर लॉजिकल टेस्ट के हंड्रेड यहाँ पर मार्क्स रहेंगे। जनरल जो आपका है उसके 50 नॉलेज के, जनरल एग्रीकल्चर के 100 और कंप्यूटर इफिशियंसी ये क्वालिफाइंग है। तो कुल मिला के आपका जो टोटल मार्क्स रखा गया है वो रखा गया है 300। Syllabus will be of high school level, यानी कि जो इसका जो एग्ज़ाम पैटर्न होगा ये हाई स्कूल लेवल का ही यहाँ पर एग्ज़ाम में पूछा जाएगा। और 50% मार्क्स क्वालिफाइंग ज़रूरी है। और यहाँ पर किसी भी प्रकार का जो आपके टेक्निकल post है इसके लिए इंटरव्यू नहीं रखा गया है। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पर बात है, आवेदन आप कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। ये आपका एग्ज़ाम पैटर्न है और ये आपका एकेडमिक स्कोर है, यानी कि टोटल आपके 50 मार्क्स हैं एकेडमिक स्कोर के और 300 मार्क्स जो हैं आपके हैं रिटर्न एग्ज़ाम के। इसके अलावा टी थ्री की बात करें जिसमें एग्रीकल्चर आ रहा है तो 75 मार्क्स यहाँ पर आपके रखे गए हैं टोटल एकेडमिक स्कोर के, जैसे कि हाई स्कूल का जो मार्क्स है इंटू 0.10 इस टाइप से इनको फिर 75 मैक्सिमम मार्क्स दिया गया है। रिटर्न एग्जाम की बात करेंगे तो सब्जेक्ट मैटर के 100 मार्क्स यहाँ पर रहेगा आपका, जनरल नॉलेज का 50, लैंग्वेज हिंदी या इंग्लिश के 100, ये आपका आप हिंदी या इंग्लिश कोई भी एक ऑप्शन में चूज़ कर सकते हैं। कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट ये आपका क्वालिफाइंग है और टोटल 325 जो है आपका मार्क्स यहाँ पर रहेगा, 75 प्लस 100 प्लस 50 प्लस 100, ठीक है। तो ये टोटल आपका जो है 350 आपका यहाँ पर रखा गया है। और सिलेबस भी जो है आपका ग्रेजुएशन लेवल का, यानी कि बीएससी एग्रीकल्चर या फिर ग्रेजुएशन लेवल का यहाँ पर आपका एग्जाम में सिलेबस रहेगा। 75 मार्क्स ये और 250 मार्क्स ये, तो टोटल 325 मार्क्स यहाँ पर जो है आपका रहेगा टेक्निकल टी थ्री के लिए, जिसमें आपका agriculture, fisheries, home science, veterinary, horticulture ये सब यहाँ पर आने वाला है। बाकी यहाँ पर एग्जाम पैटर्न इंजीनियरिंग सुपरवाइजर की भी बात कर सकते हैं, यहाँ पर भी 250 रिटर्न एग्जाम का है, 75 जो है एकेडमिक का, टोटल 325 यहाँ पर जो है वेटेज रखा गया है। इसके अलावा पैटर्न की बात करें फोटोग्राफर का, तो इसका भी आप देख सकते हैं टोटल 325 का है और नर्स का भी टोटल 300 मार्क्स का यहाँ पर एग्ज़ाम पैटर्न रहने वाला है। पैथोलॉजी टेक्नीशियन की बात करें तो 250 और 50, तो टोटल 300 मार्क्स का जो है यहाँ पर आपका exam pattern plus academic score मिला के यहाँ पर आपका रहने वाला है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इस वीडियो का अगर ऑफिशियल pdf पाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।